असलम वालेकुम फ्रेंड वेलिकम तो मैं चैनल ओन्दानेम उस्मान जाट एंड सब्क्राइब तो कीप इन कंटेक्ट आज हम युनिवस्टी आफ एल्स साइंस की फिफ्थ मैलिस प्रेडिक्शन के उपर बात करेंगे फिफ्थ मैलिस कब लगेगी और इसमें मैलिस कहां तक कम हो सकता है इन तमाम चीजों को आज किस वीडियो में हम डिसकस करेंगे तो सबसे पहले आपको ने फ़ाम कर दें कि फॉर्थ मैलिस जो के 26 को लगी थी उसमें लोवर्स मैलिस था पब्लिक सेक्टर का 91.4773 जबकि प्राइविट वालों का फॉर्थ मैलिस्ट में जोंसा लोवर्स मैट था वो था 79.5455 तो जब युनिवर्स्टिया फैल सेंस ने फॉर्स्ट मैलिस अप्लिड की तो मैंने एक मैलिस प्रेडिक्शन के उपड़ वीडियो बनाई जिसमें मैंने कहा था कि लास्ट है जो ओवर्राल चेंज इन मैट था डिक्रीज इन मैट वो है 0.0758 अगर इस मरत्म भी इसी तरह से मैट डिक्रीज होता है तो ओवर्राल सिक्ष्ट मैलिस्ट के बाद जो लोवस्ट मैट होगा वो होगा 91.4697 ऐसा मैंने तब मैट प्रेडिक्शन में कहा लेकिन काफे तुल्बा के आर्गुमेंट साय कमेंट साय के सार्ड पहली बात तो यह इतना मैट डिक्रीज कैसे होगा कहा 5455 और कहा 4697 दूसरा यह कि सर्थी धर्ड मैलिस्ट के बाद कोई मैलिस्ट अपलोड नहीं होगी जैसा कि तुल्बा के दिर्मियान बेश मौड हाथ तक कि अपलोड करेगा मैंने बहुत कहा कि निशाला 4th भी लगेगी 5th भी 6th भी जब तक सीट से वेकन रहेंगी तब तक मैलिस्ट अपलोड होगी तो जैसा कि आपने देखा कि 4th मैलिस्ट लग भी गई तुल्बा के डिमिशन भी होगे अब बाड़ी है 5th मैलिस्ट की एक बात आपको मैं कहना चाहता हूँ कि जितनी भी सीट हैं गवर्मेंट मेडिकल कॉल्जिज़ में प्राइविट मेडिकल कॉल्जि़ में जब तक वो फिल नहीं होती तब तक मैलिस्ट लगती रहेंगी चाहे 5 हैं चाहे 10 मैलिस्ट लगें चाहे 20 इससे तरह से 2017 में अप्राक्सिमेली FMDC की 20 करीम मैल लिस्ट लगी थी और मैड काफी डिक्रीज सेटीफ फाइटीफोर के करीब तो यह उस दोड़ की बात है आप से मैं कहना यह चाहता हूं कि जब तक सीर्स वेकंट है देर विल भी मैल लिस्ट तो इसके लावा आपको एक और एहम बात वो यह कि यूएचेट फिफ्ट मैल लिस्ट कब अपलोड करेगी जैसे ही कोई मैल लिस्ट अपलोड होती है यह उसके बाद तालव इलम टीफिर्ट मैडिकल काल्जिस में जाकर आपने डाकुमेंट समिट करते हैं फी समिट करते हैं और अपने सीर्ट सेक्योर करते हैं तो यूनिवर्स्टी वाले होती हैं वह ऐसा करते हैं कि जो तालव इलम आके फी समिट कर देते हैं उसके नेम के आगे टिकल कर देते हैं इसी तरह से हाट काल्जिस के पास एक रिपोर्ट होती है हमारे काल्ज में इतने तालव नियू आ किया जो शीट वेकर्ड है फिर उन में नीचे से तालब ऐलम आकर उस शीट को कवर करते हैं तो जब तक तक काल्जिज अपनी रिपोर्ट यूच एस को सेंड नहीं करते तब तक यूच एस मेल अप्रोड नहीं कर सकती तो जैसे ही तमाम काल्जिज अपन अपने रिपोर्ट की गार्ड कॉर्च आ इस्ट वेकर अप्राइब कर तके से लग जाते हैं तो आइट नाइन डेज के बाद यूचस मेड़ा के फिफ्थ मेल लिस्ट भी अप्लोड कर देगी इसके अलावा दूसरी एहम बात ये कि इस मरतबा मैंने का था सिक्स मेल लिस्ट में मैट आये का 91.4697 लेकिन इस मरतबा जैसा कि रैसी प्लोकल का अभी तक 14 सीट कवर नहीं हुई उसके बाद में अभी यूचस नोटिफिकेशन अप्लोड किया इसके इलाव रैसी प्लोकल के इलावा एफमडेसी की सीट भी कवर नहीं है तो अमीर दै ना मैट डिक्रीज आया है जितना 6 में डिक्रीज आना था मीज़ है उतना 5 में आएगा तो जो मैल लिस्ट थी 91.4697 इस से करीब करीब इनिशाला 5 मैल लिस्ट में आएगा और 91.45 के उपर वाले वो जरूर इन मैल लिस्ट से रापते में रहीं कि कब पता नहीं कब उनका नेम पाजे और उनको बता नहों और उनकी सीड़ वेकर रहे उन्हीं चैसे को ताविलम उनकी सीड़ को कवर्ड कर जाए जब कि अगर प्राइवर्ट मेरिकर करें तो इसमें फॉर्थ मेरिट वह सेमन नाइन पॉइंट फॉर फाइफ और मैक्सिमम पॉसिबिल्टी यह जो फिफ् नहीं है कुछ कह जा सकते हैं लेकिन सेमेंटी एट से पार काफी हाथ तक होता है इसकी तुलबा जायन करते हैं चोड़ देते हैं काफी इसक शूर्ण होती हैं जैसे आपको पता है कि कोब्वेट नहीं होता इसका मेरिकरीज होता है इसका मैट 86, 82, 82 से 80, इसके बाद 79, इस तरह से काफ़ी इसका होता है, तो अमीद है इसकी भी 5th, अमीद ही नि बलके इसकी भी इन्शाला 5th भी लगेगी, 6th भी लगेगी, तो बाफ पढ़ेशान नहों, हो भी बेस्ट अफ लक, अलाह फीज, लाइक एंड शेर दा वीडियो as well, thank you.